हलो दोस्तो, जीवन में हर वेक्ति सफल होना चाता है, लेकिन सफल होना इतना आसान नहीं है, मेहनत और कठिन परिश्णम के बाद एक वेक्ति सफलता के सीखर तक पहुँच पाता है, साथ ही सफल होने के लिए आपको कुछ अच्छी आदतों को भी अपनाने की जरूरत होती हे यह आदती हर सक्सिश्फल इनसान में होती है, सफल और आसफल लोगों में जो सबसे बड़ा अंतर होता है, वह है नजर्या था, किसी भी चीज को देखने के या सीखने के नजर्या सफल लोगों में आम लोगों की दुल्ला में थोड़ा कुछ इन्सान में होती हैं वह सकारात्मक्ता पाजिटिव सोच रखने वाले लोग कभी हर नहीं मानते हैं ऐसे लोग कर आप चीजों में भी अच्छा ही दून लेते हैं और आगे बढ़ने के लिए अपना रास्ता त्यार कर लेते हैं इसलिए जिवन में सफल होना है तो सकार दूसरों की केर करना उसका अध्यान रखना अच्छी बात है, लेकिन सबसे ज़्यादा जरूरी है सिल्फ केर, हम दूसरों का ध्यान रखते हैं वो तो अच्छी बात है, लेकिन सबसे अच्छी बात है कि हम अपना ध्यान रखें, सिल्फ केर, जब आप अपना ध्यान रखें के तभी दूसरों कर ध्यान भी रख पाएंगे सफर लोगों में सिल्फ केर का गुर्ण जरूर होता है थर्ड है सुभाव विक्ति के सुभाव में उसके विक्तितों की पहचान होती है सफर लोगों में दयालूता और सहानबूती की भावना देखी जाती है उनके बीतर एंकार के लिए कोई जगा नहीं होती है फूर्थ है गल्दियों से सीखना बहुत से लोग होते हैं जो गल्दियों से हार मान कर काम करना शोड़ देते हैं लेकिन जिने सफल होना होता है वो अपने गल्दियों से सीख कर ही आगे बढ़ते हैं इससे ये भी पता चलता है कि किन गलतियों को दोराने से बचना चाहिए फिप्ट है जोखिम लेने को सैयार सक्सिस्फुल लोग जोखिम लेने से कभी घपराते नहीं है जोखिम काम करने से जोखिम काम सोचने से या लेने से कभी वो घपराते नहीं है क्योंकि इन्हें पता है कि जीवन में आगे बढ़ना है तो रिस्क लेना भी जरूरी है सिक्स है समय के बरोसे बैठे नहीं रहते कई लोग कुछ काम करने के लिए सही समय के इंतिजार में बैठे रहते हैं लेकिन जिने सफल होना होता है, वो सही समय का इंतिजार नहीं करते हैं, क्योंकि सही समय कभी नहीं आता, सफलता के लिए सही समय कभी नहीं आता, जो समय आपको मिला है, वो ही सबसे सही समय है, इसलिए समय के उप्योगिता को समझें, और तुरंद जो करना है, उसे कर डालें दोस्तो मैं आसा करती हूँ कि ये मेरा वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा अपने सुचाओं और सवाल के लिए मुझे आप कमेंट कर सकते हैं इस सपन लोगों का मूल मंत्र अगर आपको पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तो लोगों को रिस्तिदारों में सेर करना ना भूले नमस्का दोस्तो